किसी भी कार्य को करने की क्षमता को हम Competence कहते हैं। पढ़ाई तो हम सब करते हैं, किंतु हम क्या पढ़ाई करने में सक्षम हैं ये नहीं जानते हैं, जिस वजह से हमें एंगर, डिप्रेशन, स्ट्रेस, एंजाइटी और स्ट्रगल का सामना करना पड़ता है। और जो भी हमने सक्सेस के गोल्स अपने लिए स्थापित किए हैं या परिभाषित किए हैं, उन्हें पाने में बहुत समय लग जाता है और बहुत ही कष्ट से वो गोल्स हम प्राप्त करते हैं। So how to build competence in learning, ये वीडियो आपको मदद करेगा आपकी पढ़ाई की क्षमता को बढ़ाने में।
सक्षमता बढ़ाने के लिए छह बेसिक टूल्स की ज़रूरत पड़ती है। एक्सपीरियंस, हम अपनी इंद्रियों द्वारा कोई काम करते वक्त या अपनी सोच के हिसाब से जो महसूस करते हैं या सीखते हैं वो हमारा अनुभव बनता है। नॉलेज, तथ्य या किसी चीज़ के बारे में जानकारी, हम जो कोई काम करते हैं उसकी समझ और उसके काम करने के तरीके की समझ को हम ज्ञान कहते हैं। स्किल्स, हुनर, हुनर वो होता है जो हमारे परफॉर्मेंस लेवल को काफ़ी ऊपर लेके चला जाता है। बिहेवियर, स्वभाव, हम समय, काल और अन्य व्यक्तियों व स्थितियों के अनुसार किस तरह से अपने स्वभाव की अभिव्यक्ति करते हैं। परफॉर्मेंस, प्रदर्शन, हम अपने गोल्स की प्राप्ति के लिए किस कोटि का प्रदर्शन करते हैं। गोल्स, लक्ष्य, ये वो भविष्य है जहां आप खुद को देखना चाहते हैं या पहुंचना चाहते हैं। इसके लिए कहाँ और कैसे फोकस करें।
शुरुआत करें अपने लक्ष्य के निर्धारण से। लक्ष्य निर्धारण से आपकी जो जर्नी है Learning की वो आसान हो जाएगी। और आप प्रैक्टिस करें अपने शिक्षकों के साथ स्मार्ट गोल्स लिखना। स्मार्ट गोल्स होते हैं खास, मापने योग्य, पाने योग्य, रियल वर्ल्ड में जो पाया जा सके और समय की सीमा निर्धारित रहती है।
लक्ष्य निर्धारण के साथ ही साथ आप अपने स्वभाव की परिकल्पना करें और इसके लिए जितनी जल्दी हो सके सॉफ्ट स्किल्स की एक अच्छी सी ट्रेनिंग लें, क्योंकि स्वभाव ही डिसाइड करेगा कि आप किस प्रकार के मेंटर को पाते हैं और साथ ही साथ Learning आपके अंदर किस तरह से समाहित होती है। विभिन्न सोर्सेज से नॉलेज गेन करना शुरू करें। कहीं से भी नॉलेज लें, लेकिन उसके लिए क्रिटिकली थिंक करना बहुत ज़रूरी होता है। थिंकिंग क्रिटिकली पे मैं एक अलग से वीडियो आपके लिए बना दूंगी। नॉलेज क्योंकि हमारे Learning की इफेक्टिवनेस को डिफाइन करता है, इसलिए इसके ऊपर आपकी कमांड सबसे ज़्यादा होनी चाहिए।
नॉलेज के बाद जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो स्किल्स हैं। स्किल्स को बनाने के लिए एक ही चीज़ की ज़रूरत होती है, वो है प्रैक्टिस। और आपका हुनर ही आपके काम करने के तरीके की परफेक्शन और स्टैंडर्ड्स को दर्शाता है। ये सारी चीज़ें मिल के आपकी परफॉर्मेंस को डिसाइड करती हैं, लेकिन परफॉर्मेंस हमेशा एक स्टैंडर्ड के अगेंस्ट मेज़र करना चाहिए। किसी को भी स्टैंडर्ड नहीं मानना चाहिए, इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स को स्टैंडर्ड्स मानना चाहिए और उसके अगेंस्ट आपकी परफॉर्मेंस मेज़र होनी चाहिए, क्योंकि परफॉर्मेंस आपके गोल्स के अचीवमेंट को डिसाइड करेगी। पिछली पांचों एक्टिविटी आपका एक्सपीरियंस बनाएगी, आपका अनुभव बढ़ाएंगी, इसलिए अनुभव को अच्छे से डॉक्यूमेंट करें और इसको फ्यूचर रेफरेंस के लिए यूज़ करें, क्योंकि एक्सपीरियंस ही आपके Learning की अचीवमेंट्स को डिसाइड करेगी आने वाले समय में। You can use this template. The link to this template is in description box.